हेलो एवरीवन, आज की इस क्लास में Sociology के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस कराए जाएंगे जो कि आपके सभी एग्जाम्स के लिए इम्पॉर्टेंट रहने वाले हैं। क्लास स्टार्ट हो इससे पहले आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। ये थर्ड क्लास है, इससे पहले दो और क्लासेस हो चुकी हैं। टोटल ये सीरीज़ चलने वाली है 300 प्रश्नों की, तो जिसमें आपको डेली कराए जा रहे हैं 30 प्रश्न। तो क्लास स्टार्ट हो इससे पहले आप सभी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिए। अगर आप NET, JRF, PGT, GIC या फिर ASSISTANT PROFESSOR Exam की तैयारी कर रहे हैं Sociology से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहां से अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहां से उन वीडियोस को देख सकते हैं। बस कुछ ही देर में क्लास स्टार्ट होने वाली है। ओके, यहाँ तक हो गया था, चलिए स्टार्ट करते हैं। एक संस्कृति एक व्यक्तित्व की अवधारणा विकसित की है। Whistler, Opler, Tyler, Ruth Benedict यहाँ पर ऑप्शंस हैं। एक संस्कृति एक व्यक्तित्व की अवधारणा इनमें से किसकी है? Whistler, Opler, Tyler, Ruth Benedict यहाँ पर ऑप्शंस हैं। सही क्या हो जाएगा? एक संस्कृति एक व्यक्तित्व की अवधारणा किसकी हो जाएगी? रूथ बेनेडिक्ट की हो जाएगी। रूथ बेनेडिक्ट ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, सभी संस्कृतियों में पाए जाने वाले सांस्कृतिक तत्व कहलाते हैं। ऑप्शंस हैं सांस्कृतिक समानांतर, सांस्कृतिक समाकृतियाँ, सांस्कृतिक क्षेत्र, सांस्कृतिक सार्वभौम। सभी संस्कृतियों में पाए जाने वाले सांस्कृतिक तत्वों को क्या कहा जाता है? कल्चर, संस्कृति, जब इस कॉन्सेप्ट को कंप्लीट कराया गया था तो वहाँ पर सभी ये जो कॉन्सेप्ट्स आप देख रहे हैं सभी की बात की गई थी। तो यहाँ पर सांस्कृतिक सार्वभौम होगा, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। अब देखिए लिंटन की बात आती है तो लिंटन ने सांस्कृतिक तत्वों को तीन भागों में विभाजित किया था। ठीक है, सांस्कृतिक तत्वों को तीन भागों में विभाजित किया था रॉल्फ लिंटन ने। पहले उन्होंने बात की थी सांस्कृतिक सार्वभौम की, पहला उन्होंने बताया सांस्कृतिक सार्वभौम, दूसरा सांस्कृतिक विकल्प था और तीसरा सांस्कृतिक विशिष्टताएं थी। ठीक है, तो इस तरीके से सांस्कृतिक तत्वों का तीन भागों में जो विभाजन है वो रॉल्फ लिंटन ने किया था, ये भी याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, मिलान करना है, यहाँ पर क्षेत्र दिए गए हैं, अध्ययन से संबंधित है, किसका कहाँ पर अध्ययन रहा है। सही क्या हो जाएगा यहाँ पर?
देखिए, शिवपुरम पर अध्ययन किसका था? आंद्रे बेते का था। फिर इसके अलावा रामपुरा गांव पर अध्ययन था ऑस्कर लेविस का। वार्नर ने यांकी सिटी पर अध्ययन किया था और एल्विन ने, वेरियर एल्विन ने बस्तर पर अध्ययन किया था। विकल्प यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा। फील्ड वर्क से रिलेटेड भी प्रश्न पूछे जाते हैं तो इसे अच्छे से देख लीजिएगा। ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट है, समूह जिनमें घनिष्ठता के अभाव के साथ साथ आकस्मिक संपर्क ही द्वितीयक समूह का सारतत्व है, यह किसका कहना है? विकल्प है Ogburn and Nimkoff, Bierstedt, Merton, C H Cooley. समूह जिनमें घनिष्ठता के अभाव के साथ साथ आकस्मिक संपर्क ही द्वितीयक समूह का सार तत्व होते हैं, यह इनमें से किसका कहना है? Ogburn and Nimkoff, Bierstedt, Merton, C H Cooley यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। एंड समूह ग्रुप, सोशल ग्रुप, इसे भी कंप्लीट कराया जा चुका है। सोशल ग्रुप में जब कंप्लीट कराया गया था तो उसमें समूह से संबंधित सभी अवधारणाओं जैसे कि रेफरेंस ग्रुप, सेकेंडरी ग्रुप, है ना, क्वाइसी ग्रुप क्या होता है, अन्य भी जो समूह से संबंधित अवधारणाएं थी उन सभी को कंप्लीट कराया गया था। जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, इंपॉर्टेंट जो Mcqs हैं, उनको भी सभी क्लासेस में कराया गया था। तो इसका भी फोल्डर आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। देखिए, आप सभी जितने भी चैनल से नए लोग जुड़ रहे हैं वे सभी प्लेलिस्ट जरूर चेक कर लीजिए। अभी तक जितनी भी क्लासेस हुई हैं, जितने भी टॉपिक्स कंप्लीट कराए गए हैं, उन सभी का फोल्डर बना दिया गया है जो कि आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। और यहाँ पर सही हो जाएगा Ogburn and Nimkoff. Ogburn and Nimkoff option A हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट है, निम्न में से किसने भारत में संयुक्त परिवार पर औद्योगिकीकरण और नगरीकरण के प्रभाव का अध्ययन किया है? M S Gorhe, M N Srinivas, G S Ghurye, Irawati Karve यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। इनमें से किसने भारत में संयुक्त परिवार ज्वाइंट फैमिली पर जो औद्योगिकीकरण और नगरीकरण का प्रभाव पड़ा है उसका अध्ययन इनमें से किसने किया है? M S Gorhe, M N Srinivas, G S Ghurye, Irawati Karve यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या हो जाएगा? सही यहाँ पर हो जाएगा M S Gorhe, option A यहाँ पर राइट होगा, एम एस गोरे होगा। और एम एस गोरे की एक इंपॉर्टेंट बुक है अर्बनाइजेशन एंड फैमिली, याद रखिएगा अर्बनाइजेशन एंड फैमिली किसकी है? एम एस गोरे की है, एग्जाम्स में पूछी जाती है। और यहाँ पर अगर इरावती कार्वे की बात की जाए तो इरावती कार्वे का कहना था कि भारतीय समाज के अध्ययन के लिए हमारे, हमें तीन बातों की, हमारे पास तीन बातों की जानकारी होनी ज़रूरी है। भारतीय समाज का अगर हम अध्ययन करना चाहते हैं, अध्ययन करने के लिए हमें तीन बातों की जानकारी होना ज़रूरी है। एक तो भाषाई संरचना, पहला किसे बताते हैं? भाषाई संरचना की बात करते हैं। दूसरी जो कास्ट स्ट्रक्चर है उसकी बात करते हैं, जाति संरचना की। और तीसरी पारिवारिक संरचना, पारिवारिक संरचना में वे ज्वाइंट फैमिली की बात करते हैं। ठीक है, ज्वाइंट फैमिली का जो स्ट्रक्चर है, ज्वाइंट फैमिली क्या है, उसकी हमें समझ होनी चाहिए। तो ये जो तीन बातें हैं उनकी जानकारी हमारे पास होना ज़रूरी है अगर हम भारत समाज, भारतीय समाज का अध्ययन करने जा रहे हैं। ठीक है, तो ये इरावती का कहना था, ये भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे देखते हैं।
प्रश्न है या तर्क किसका है कि जातिवाद एक ऐसी उच्च अंध तथा सर्वोच्च समूह भक्ति है जो न्याय, औचित्य, समानता तथा विश्व बंधुत्व जैसे स्वस्थ सामाजिक मानकों की उपेक्षा करती है। ऑप्शंस है Kaka Kalelkar, Jayaprakash Narayan, B R Ambedkar, G S Ghurye. यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? यह तर्क इनमें से किसका है? सही हो जाएगा विकल्प यहाँ पर ए, काका कालेलकर। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, अपराध के क्षेत्र में प्रत्यक्षवादी सिद्धांत का प्रयोग किसने किया? ऑप्शंस देख लेते हैं, लोम्ब्रोसो, एनरिको फेरी, या फिर ये दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए, अपराध के क्षेत्र में प्रत्यक्षवादी सिद्धांत का प्रयोग इनमें से किसके द्वारा किया गया है? तो यहाँ पर सही हो जाएगा ये दोनों हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और क्राइम इसे भी कंप्लीट कराया जा चुका है। लोम्ब्रोसो का क्या कहना था? अपराधी जन्म व्यक्ति जन्म से ही क्या होता है? अपराधी होता है। ठीक है, व्यक्ति जन्म से ही अपराधी होता है, ये कहना लोम्ब्रोसो का था, जो कि कई बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, समाजों का विकास सापेक्षिक विषमरूपता और सरलता से समरूपता और जटिलता की ओर होता है। जैसे जैसे समाजों का विकास होता है वे अधिकाधिक जटिल और विभेदीकृत होते जाते हैं। अब यह किससे संबंधित है? Henry Mann, Darwin, Malinowski, Spencer यहाँ पर ऑप्शंस हैं। समाजों का विकास सापेक्षिक विषमरूपता और सरलता से समरूपता और जटिलता की ओर होता है। जैसे जैसे समाजों का विकास होता है वे अधिकाधिक जटिल और विभेदीकृत होते जाते हैं। बताइए सही क्या हो जाएगा? Henry Mann, Darwin, Malinowski, Spencer हैं यहाँ पर। राइट आंसर हर्बर्ट स्पेंसर होंगे। हर्बर्ट स्पेंसर जिसे जिसे सामाजिक डार्विनवादी विचारक कहा जाता है, इन्होंने सामाजिक उद्विकास का सिद्धांत दिया था, सामाजिक संरचना की भी बात इन्होंने की थी। ठीक है, तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। अगर हम उद्विकास के जनक की बात कहें कि उद्विकास के जनक कौन है, तब वहाँ पर डार्विन हो जाते हैं। सामाजिक उद्विकास के जनक पूछा जाए तो वहाँ पर हर्बर्ट स्पेंसर होंगे। ठीक है, तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। और समाज के दो प्रकार इन्होंने बताए थे, सैनिक या शिकारी समाज। पहला क्या है? सैनिक या शिकारी समाज, और दूसरा औद्योगिक समाज है। ठीक है, तो इसे भी याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, धरोहरधारी परिवार की अवधारणा के प्रतिपादक हैं लीपले, मॉर्गन, जिमरमैन, बर्जेस, यहाँ पर ऑप्शंस हैं। बताइए, अभी हाल ही में फैमिली से रिलेटेड क्लास हुई है जिसमें काफ़ी डिटेलिंग में बताया गया है, उसमें परिवार का अर्थ क्या है, उसकी उत्पत्ति के सिद्धांत क्या हैं, विशेषताएं क्या हैं, महत्वपूर्ण विषय जो अवधारणा अवधारणाएं हैं परिवार से संबंधित, समाजशास्त्रियों का जो अध्ययन रहा है, फैमिली के जो टाइप्स हैं, इन सभी को कराया गया है और इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं उन्हें भी लास्ट में कराया गया था।
तो जिसने भी ना देखा हो भाई आपको फोल्डर मिल जाएगा फैमिली के नाम से, वहाँ से आपको सारी क्लासेस मिल जाएगी, ज़रूर देख लीजिएगा। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी बताए गए हैं उसमें। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा जिमरमैन। जिमरमैन ने तीन प्रकार बताए थे परिवार के, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। पहला जो न्यासिता परिवार था, ट्रस्टीशिप जिसे बोलते हैं, उसे ही धरोहरधारी परिवार बताया गया है। दूसरा अति लघु और घरेलू परिवार है। तो ये तीन प्रकार जिमरमैन ने बताए हैं। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, किसने कहा है कि सामाजिक स्तरीकरण का अर्थ समाज को कुछ ऐसे स्थायी समूहों और श्रेणियों में विभक्त करने वाली व्यवस्था से है जिसके अंतर्गत समूह व श्रेणियां उच्चता व अधीनता के संबंधों द्वारा एक दूसरे से जुड़ी रहती हैं। ऑप्शंस में Tumin, Sorokin, Ginsberg, Sutherland and Woodward हैं। बताइए, सोशल स्ट्रेटिफिकेशन इसे भी कंप्लीट कराया जा चुका है। सामाजिक स्तरीकरण का अर्थ समाज को कुछ ऐसे स्थायी समूहों और श्रेणियों में विभक्त करने वाली व्यवस्था से है जिसके अंतर्गत समूह व श्रेणियां उच्चता व अधीनता के संबंधों द्वारा एक दूसरे से जुड़ी रहती हैं। सही क्या हो जाएगा? यहाँ पर जिन्सबर्ग सही हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, व्यक्तित्व एक मानसिक घटना है, यह ना तो आंगिक है और ना ही सामाजिक, बल्कि दोनों के मेलजोल से इसका निर्माण होता है। Ogburn, Kingsley Davis, Kimball Young, Parsons यहाँ पर ऑप्शंस हैं। व्यक्तित्व एक मानसिक घटना है, यह ना तो आंगिक है और ना ही सामाजिक, बल्कि दोनों के मेलजोल से इसका निर्माण होता है, यह किसका कहना है? राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? राइट आंसर यहाँ पर किंग्सले डेविस हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, समाजीकरण का तात्पर्य सीखने से है ताकि व्यक्ति सामाजिक कार्यों को कर सके, यह किसकी परिभाषा है? Simmel, Johnson, Bogardus, Kingsley Davis. इस तरीके से समाजीकरण को किसने परिभाषित किया है? समाजीकरण का तात्पर्य सीखने से है ताकि व्यक्ति सामाजिक कार्यों को कर सके। सोशलाइजेशन इसे भी कंप्लीट कराया जा चुका है। राइट आंसर यहाँ पर जॉनसन हो जाएगा, ठीक है, जॉनसन ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। समाजीकरण एक सीखने की प्रक्रिया है जो कि व्यक्ति के पूरे जीवन भर चलती है। चूँकि जीवन भर चलती है तो यह एक गतिशील प्रक्रिया हो जाएगी। महत्वपूर्ण अवस्था बाल्यावस्था से किशोर अवस्था मानी जाती है और व्यक्ति जिस समाज का सदस्य होता है उस समाज के ही मानक मूलदंड विश्वासों जो आचरण है उनको आत्मसात करने की प्रक्रिया समाजीकरण कहलाती है। तो यहाँ पर बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, किस दार्शनिक ने मैक्स वेबर को वर्स्टेहन यानी कि व्याख्यात्मक बोध या व्याख्यात्मक जो समझ है इस पद्धति के प्रयोग हेतु प्रेरित किया है? ऑप्शंस में हेगल, समनर, डिल्थे, फ्रैंक, फ्रैंकलिन यहाँ पर दिए गए हैं। सही क्या होगा?
देखिए, मैक्स वेबर की बात की जाए तो इन्होंने समाजशास्त्र की जो विषय वस्तु है वो सोशल एक्शन या जिसे हम सामाजिक क्रिया कहते हैं उसे बताया था और इसके अध्ययन के लिए दो पद्धतियों की भी बात की थी। वे दो पद्धतियाँ कौन सी थी? उसमें तो एक व्याख्यात्मक बोध या व्याख्यात्मक समझ वेस्टहन है और दूसरा आइडियल टाइप है। और यहाँ पर वेस्टहन इस पद्धति का प्रयोग जो था वो डिल्थे से प्रेरित होकर इन्होंने किया था। सी हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट है, या किसने कहा कि कृषक समाज अंश संस्कृति के साथ अंश समाज है? A L Kroeber, Andre Beteille, T Scheinin, R Firth यहाँ पर ऑप्शन है। बताइए, इंपॉर्टेंट है, कृषक समाज अंश संस्कृति के साथ अंश समाज है या किसका कहना है? कृषक समाज, पीजेंट सोसाइटी, इसे भी कंप्लीट कराया जा चुका है। A L Kroeber, Andre Beteille, T Scheinin, R Firth यहाँ पर ऑप्शंस हैं। सही क्या हो जाएगा? क्रोबर हो जाएगा, A L Kroeber, option A यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इन्होंने कृषक समाज को मध्यवर्तीय समाज भी कहा था। याद रखिएगा, कृषक समाज को मध्यवर्ती समाज भी ए एल क्रोबर ने कहा था। इन्होंने कहा था एक और जब हम देखते हैं कृषक समाज के तो एक और हमें जनजातीय समाज देखने को मिलता है, ट्राइबल सोसाइटी देखने को मिलती है, वहीं दूसरी ओर देखने पर हमें अर्बन सोसाइटी, नगरीय समाज देखने को मिलता है। और कृषक समाज की स्थिति क्या है? बीच में है, इस वजह से उन्होंने कृषक समाज को मध्यवर्तीय समाज कहा था। ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर राइट। और कृषक समाज इसे भी पूरा कंप्लीट कराया जा चुका है। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, समाज एक व्यवस्था के रूप में तभी कार्य करता है जब वह स्थिर होता है। सामाजिक व्यवस्था का आधार सामाजिक संतुलन है, यह तर्क है। ऑप्शंस है Auguste Comte, Pareto, Durkheim, Parsons. समाज एक व्यवस्था के रूप में तभी कार्य करता है जब वह स्थिर होता है और सामाजिक व्यवस्था का आधार सामाजिक संतुलन है, यह तर्क इनमें से किसका है? सही क्या होगा यहाँ पर? सही होगा विल्फ्रेडो पैरेटो। पैरेटो यहाँ पर ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। और पैरेटो की जो बुक है माइंड एंड सोसाइटी है, इंपॉर्टेंट बुक है, इसे भी याद रखिएगा। पैरेटो ने एक्शन यानी कि क्रियाएं दो प्रकार की बताई थी, तार्किक क्रिया और अतार्किक क्रिया। ठीक है, तार्किक क्रिया और अतार्किक क्रिया, ये दो क्रियाओं की बात पैरेटो ने की थी, इसे भी याद रखिएगा। सामाजिक परिवर्तन का अभिजात वर्ग का परिभ्रमण का सिद्धांत भी पैरेटो ने दिया है, इसे भी याद रखिएगा, इसे भी कंप्लीट पूरा कराया जा चुका है। सोशल चेंज वाली जो थ्योरीज वाली जो क्लासेस हुई थी उसमें पैरेटो का ये जो सामाजिक परिवर्तन से संबंधित अभिजात वर्ग का परिभ्रमण है, इसे भी कंप्लीट कराया गया था। तो जिसने भी ना देखा हो फोल्डर चेक कर लीजिएगा, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आपको सारी क्लासेस मिल जाएंगे, आप देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, प्रश्न पूछा जाता है। चलिए आगे देखते हैं। प्रस्थिति ऐसी स्थिति एवं पद है जिसे व्यक्ति किसी समूह में अपने लिंग, आयु, परिवार, वर्ग, व्यवसाय, विवाह तथा उपलब्धि के कारण प्राप्त करता है। यह तर्क है। ऑप्शंस है Lapier, Max Weber, Johnson, Elliott and Merrill. सही क्या होगा?
प्रस्थिति ऐसी स्थिति या पद है जिसे व्यक्ति किसी समूह में अपने लिंग, आयु, परिवार, वर्ग, व्यवसाय, विवाह तथा उपलब्धि के कारण प्राप्त करता है। Status and role, status and role प्रस्थिति और भूमिका, इसे भी कंप्लीट कराया जा चुका है। सबसे पहले बात की जाए स्टेटस एंड ग्रुप की, तो रॉल्फ लिंटन ने इसका सबसे पहले वर्णन किया था, अध्ययन किया था, जिसमें कि उन्होंने प्रस्थिति के दो प्रकार भी बताए थे, प्रदत्त प्रस्थिति और अर्जित प्रस्थिति। और यहाँ पर सही हो जाएगा Elliott and Merrill, Elliott and Merrill option D यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, किसका कहना है कि विचलन का तात्पर्य अपराध और अपचार से ना होकर बल्कि उस प्रत्येक व्यवहार से है जो सामान्य रूप से मान्य आचरण का उल्लंघन है। Leslie White, Cohen, Merton, Cloward, Ohlin यहाँ पर ऑप्शंस हैं। इनमें से यह किसका कहना है कि विचलन का तात्पर्य अपराध और अपचार से ना होकर बल्कि उस प्रत्येक व्यवहार से है जो सामान्य रूप से मान्य आचरण का उल्लंघन है। इस तरीके से विचलन को किसने परिभाषित किया है? और ध्यान रखिएगा, विचलन की बात सबसे पहले मर्टन ने की है, ठीक है। सर्वप्रथम विचलन की बात किसने की है? मर्टन ने की है। मर्टन ने किस तरीके से विचलन को की बात की है? वे कहते हैं समाज के जो नियम मानक हैं उनके अनुरूप आचरण ना करना ही विचलन कहलाता है। समाज के नियमों और मानकों के अनुरूप आचरण व्यवहार ना करना ही विचलन की श्रेणी में आता है। और सबसे पहले विचलन की बात विचलन की बात मर्टन ने ही की थी। और यहाँ पर राइट आंसर कोहेन हो जाएगा, कोहेन ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, किसके मतानुसार मर्टन ने निम्न वर्ग में विचलित व्यवहार पर ध्यान दिया है, जबकि श्वेत वस्त्रधारियों तथा उच्च वर्ग में अपराध अधिक पाए जाते हैं जिन पर मर्टन ने कोई ध्यान नहीं दिया। इस तरीके से एक तरीके से मर्टन की आलोचना इनमें से किसने की करते हुए ये तर्क दिया है? लेमर्ट, कोहेन, क्लिनॉट, पार्सन्स यहाँ पर ऑप्शंस हैं। मर्टन ने निम्न वर्ग में विचलित व्यवहार पर तो ध्यान दिया, लेकिन श्वेत वसन जो धारी हैं या जिसे हम उच्च वर्ग कहते हैं उसमें जो अपराध अधिक पाए जाते हैं उन पर मर्टन ने बात ही नहीं की है, उन्हें अनदेखा किया है। तो यहाँ पर क्या होगा? क्लिनॉट का यह तर्क है, ठीक है, क्लिनॉट का है, ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट है, इनमें से किसने अपनी कृति मैन फॉर हिमसेल्फ में व्यक्ति का व्यक्ति से अलगाव का विचार रखा है? अब देखिए ये बुक किसकी है? मैन फॉर हिमसेल्फ। बुक का नाम क्या है? मैन फॉर हिमसेल्फ है। और इस पुस्तक में व्यक्ति का व्यक्ति से अलगाव का जो विचार है वो इनमें से किसका है? Karl Marx, Hegel, Max Weber, Erich Fromm यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। Karl Marx, Hegel, Max Weber, Erich Fromm यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। बताइए। एंड Sociology की जो इंपॉर्टेंट बुक्स है उसे पहले ही कंप्लीट कराया जा चुका है, जिसका फोल्डर आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। एंड बुक्स काफ़ी ज़्यादा हैं तो आप लोग अभी समय है तो थोड़ी थोड़ी करके आप लोग याद कर लीजिए, क्योंकि इकट्ठा याद करने बैठेंगे तो प्रॉब्लम होगी, ठीक है, कंफ्यूज भी हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा बुक्स हैं। एंड चूँकि बुक से रिलेटेड क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम्स में देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? एरिक फ्रॉम होगा, ठीक है, एरिक फ्रॉम होगा, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, निम्नांकित में से समूह की सदस्यता निर्धारण करने के लिए निम्न दो मापदंडों का उल्लेख किया, व्यक्तिगत और वस्तुपरक। इस तरीके से सदस्यता, समूह की सदस्यता निर्धारण की बात किसने की है? Parsons, Merton, Cooley, Kingsley Davis यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। बताइए सही क्या होगा? समूह की सदस्यता निर्धारण के लिए इन दो मापदंडों का उल्लेख किसने किया, किसने, किसके द्वारा किया गया है? Parsons, Merton, Cooley, Kingsley Davis यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या होगा? सही यहाँ पर देखिए मर्टन होगा, Merton, Robert King Merton, option B यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। देखिए मर्टन ने समूह के लिए तीन तत्वों की बात की थी कि समूह के लिए तीन तत्वों का होना ज़रूरी है। ये तीन तत्व कौन-कौन से थे? एक तो उन्होंने बताया कि दो या दो से अधिक व्यक्तियों का होना ज़रूरी है समूह के निर्माण के लिए। पहला, पहली चीज़ दो या दो से अधिक व्यक्तियों का होना ज़रूरी है। अब उन व्यक्तियों के बीच में संबंधों का होना ज़रूरी है। अब ये संबंध कैसे निर्मित होते हैं, कैसे संबंधों का निर्माण होता है? जब व्यक्तियों के बीच में बार-बार अंतरक्रियाएं होंगी तो उन अंतरक्रियाओं के माध्यम से ही संबंधों का निर्माण होता है। तो अब दो या दो से अधिक व्यक्तियों का होना और उन व्यक्तियों के बीच में सामाजिक संबंधों का होना ज़रूरी है। और तीसरी जो महत्वपूर्ण बात है जिसमें उन्होंने व्यक्तिगत और वस्तु परक की बात की है वो क्या है कि स्वयं व्यक्ति के अंदर यह भावना का होना कि वह उस ग्रुप का सदस्य है, ठीक है। व्यक्ति के अंदर यह भावना का पाया जाना कि वह व्यक्ति उस ग्रुप का, उस समूह का सदस्य है, ये व्यक्ति परक को दर्शाता है। दूसरी, समूह के अंदर भी यह भावना का पाया जाना कि वह हमारे ग्रुप का मेंबर है, यह वस्तु परक के अंतर्गत आ जाएगा, ठीक है, क्लियर। तो इन तीन तत्वों की बात किसने की है समूह की सदस्यता के निर्धारण के लिए? मर्टन ने की है। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है, किसके मतानुसार समाजीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति सामाजिक और सांस्कृतिक क्षेत्र में प्रवेश करता है तथा समाज के विभिन्न समूहों की सदस्यता प्राप्त करता है, जो उसे समाज के मूल्यों और मानकों को स्वीकार करने की प्रेरणा भी मिलती है उससे। बताइए। Johnson, Kimball Young, Gillen and Gillen, Green यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। समाजीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति सामाजिक और सांस्कृतिक क्षेत्र में प्रवेश करता है तथा समाज के विभिन्न समूहों की सदस्यता प्राप्त करता है एवं उसे समाज के मूल्यों और मानकों को स्वीकार करने की प्रेरणा भी मिलती है। विकल्प में Johnson, Kimball Young, Gillen and Gillen, Green यहाँ पर दिए गए हैं। सही क्या हो जाएगा?
सही यहाँ पर हो जाएगा किम्बॉल यंग। किम्बॉल यंग हो जाएगा, बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, समाज एक व्यक्तिगत विचारों के मध्य एक संबंध है या किसका तर्क है? Max Weber, Parsons, C H Cooley, Robert Park. समाज एक व्यक्तिगत विचारों के मध्य संबंध है या किसका कहना है? राइट आंसर यहाँ पर सी एच कूले होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, किसने व्यक्ति और समाज के बीच होने वाली अंतरक्रिया में परिवर्तन को सामाजिक परिवर्तन कहा है? Von Wiese, Weber, Parsons, Cooley. सही विकल्प क्या होगा? व्यक्ति और समाज के बीच होने वाली अंतरक्रिया में जब परिवर्तन होता है तो ऐसा परिवर्तन सामाजिक परिवर्तन कहलाता है। इस तरीके से सामाजिक परिवर्तन को किसने परिभाषित किया है? टॉलकेट पार्सन्स ने। ऑप्शन सी होगा यहाँ पर राइट आंसर। ठीक है, पार्सन्स। और पार्सन्स का समाजशास्त्र में जो योगदान है वो तीन महत्वपूर्ण रहा है। एक तो सोशल सिस्टम पर रहा है, दूसरा फंक्शनलिज्म पर रहा है और तीसरा सोशल एक्शन पर रहा है। ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पर सी होगा राइट आंसर। प्रश्न है, किसका मानना है कि जाति व्यवस्था में गतिशीलता संस्कृतिकरण एवं पश्चिमीकरण की प्रक्रियाओं द्वारा सदैव संभव है? केतकर, घुरिये, हट्टन, श्रीनिवास यहाँ पर विकल्प दिए गए हैं। इनमें से किसका मानना है कि जाति व्यवस्था में गतिशीलता संस्कृतिकरण एवं पश्चिमीकरण की प्रक्रियाओं द्वारा सदैव संभव है? सही क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा M N Srinivas. M N Srinivas option D यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। एम एन श्रीनिवास की हालांकि अवधारणाएं बहुत मतलब कि जो इम्पोर्टेंट से अगर उसकी बात की जाए तो सबसे पहले संस्कृतिकरण की है संस्कृताइजेशन। दूसरा जो इनका इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है डोमिनेंट कास्ट, प्रभुत्व जाति या प्रभावी जाति या प्रभु जाति जिसे कहा जाता है। ये दो अवधारणाओं पर क्लासेस हो चुकी हैं जिसका फोल्डर आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। एम एन श्रीनिवास के महत्वपूर्ण अवधारणाओं के नाम से दोनों पर अलग अलग क्लासेस ली गई हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये कॉन्सेप्ट्स हैं उनके बाकी कॉन्सेप्ट्स हैं। ठीक है, जैसे कि उन्होंने संस्कृतिकरण, पश्चिमीकरण की अवधारणा भी दी है, धर्मनिरपेक्षीकरण की भी अवधारणा है, आधुनिकीकरण की भी अवधारणा है। इनकी अपेक्षा, इन अवधारणाओं की अपेक्षा जो एग्जाम्स में पूछी जाती है वो संस्कृतिकरण एंड डोमिनेंट कास्ट की है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी अवधारणाओं को अनदेखा आप कर दें, आपको थोड़ा-थोड़ा जानना ज़रूरी है सबके बारे में। ठीक है, तो जो कि आपको आगे की क्लासेस में भी बताया जाता रहेगा कि कौन सा कॉन्सेप्ट है क्या, किस बुक में उन्होंने कॉन्सेप्ट दिया है, कहाँ पर फील्ड वर्क था, वहाँ पर रहकर उन्होंने फील्ड वर्क दिया, अध्ययन किया है और फिर वो कॉन्सेप्ट दिया। इस तरीके से चूँकि प्रश्न पूछा जाता है वो आपको आगे आने वाली क्लासेस में बताया जाता रहेगा, लेकिन ये जो दो कॉन्सेप्ट्स हैं इन्हें ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो डी होगा यहाँ पर राइट आंसर। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, निम्न में से किसने भूमिका शब्द का प्रयोग अपनी परिभाषा में विशेष प्रस्तुति से संबंधित सांस्कृतिक प्रतिमान की समग्रता के लिए किया है? रॉल्फ लिंटन, बोटोमो, फ्रेजर, टॉनीज यहाँ पर ऑप्शंस हैं। भूमिका शब्द का प्रयोग अपनी परिभाषा में विशेष प्रस्तुति से संबंधित सांस्कृतिक प्रतिमान की समग्रता के लिए किया। यहाँ पर सही क्या होगा? राइट आंसर यहाँ पर रॉल्फ लिंटन हो जाएगा। रॉल्फ लिंटन ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। रॉल्फ लिंटन ने सबसे पहले प्रस्तुति और भूमिका की बात की थी द स्टडी ऑफ मैन में, अपनी इस पुस्तक में इन्होंने की थी। बुक भी इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है किस बुक में इन्होंने बात की है इस कॉन्सेप्ट की। और सबसे पहले ही इन्होंने प्रस्तुति भूमिका की बात की थी और प्रस्तुति के दो प्रकार, प्रदत्त प्रस्तुति और अर्जित प्रस्तुति की भी बात की थी। प्रदत्त प्रस्तुति जो कि व्यक्ति को जन्म से ही मिल जाती है, जैसे कि कास्ट, कास्ट, ठीक है, जाति व्यक्ति को जन्म से ही मिलेगी, जेंडर मिल जाएगा, तो ये सभी प्रदत्त प्रस्तुति के अंतर्गत आती है। और अर्जित प्रस्तुति जिसे व्यक्ति अपनी योग्यता से प्राप्त करता है वे अर्जित प्रस्तुति के अंतर्गत आएंगी। तो यहाँ पर ऑप्शन ए होगा यहाँ पर राइट। चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ पर प्रश्न है, ऑस्कर लेविस से संबंधित कौन सा यहाँ पर कथन सही है? आइए देख लेते हैं। तीन दिए गए हैं। इन्होंने यानी कि ऑस्कर लेविस ने जजमानी व्यवस्था का अध्ययन किया। ऑस्कर लेविस ने जजमानी व्यवस्था को प्रकार्यात्मक माना। इन्होंने रामपुर गांव का अध्ययन किया है। यहाँ पर देखिए सही बताना है। और जजमानी व्यवस्था इसे भी कंप्लीट कराया जा चुका है। जजमानी व्यवस्था की बात की जाए तो सबसे पहले ये जो अध्ययन है जजमानी व्यवस्था का कॉन्सेप्ट किसने दिया है या किसने आ, इसका अध्ययन किया, तो विलियम वाइजर आ जाएंगे। जजमानी व्यवस्था इस अवधारणा का यूज़ किसने किया है या अध्ययन सबसे पहले किसका रहा है, विलियम वाइजर का रहा है। उत्तर प्रदेश के करीमपुर गांव पर अध्ययन था। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है, फर्स्ट एंड थर्ड हो जाएगा। इन्होंने प्रकार्यात्मक संस्था नहीं बताया था जजमानी व्यवस्था को, ये वाइजर का था, ठीक है, वाइजर ने बताया था जजमानी व्यवस्था को प्रकार्यात्मक संस्था। जो हमारे ऑस्कर लेविस हैं उन्होंने जजमानी व्यवस्था को शोषणात्मक संस्था बताया था। इसमें इन्होंने कहा था कि जजमानी व्यवस्था में जो उच्च जातियां होती हैं वे निम्न जातियों का शोषण करती हैं, ठीक है। तो ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर सी राइट आंसर। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर मिलान करना है, बताइए देखकर।
सही क्या होगा? सर्वहारा की बात करी जाए तो कार्ल मार्क्स ने बात की है। पूंजीवाद की जो विचारधारा है मैक्स वेबर से संबंधित हो जाएगी। श्रम विभाजन की बात हो जाएगी इमाइल दुर्खीम से, और जजमानी व्यवस्था जो कि आदान प्रदान की व्यवस्था है वाइजर से संबंधित हो जाएगी। बी होगा यहाँ पर सही। नेक्स्ट है, किसने कहा है कि परिस्थिति एवं भूमिका संदर्भ समूह व्यवहार का संरचनात्मक परिप्रेक्ष्य प्रदान करते हैं? परिस्थिति एवं भूमिका संदर्भ समूह व्यवहार का संरचनात्मक परिप्रेक्ष्य प्रदान करते हैं, या किसका कहना है? Talcott Parsons, James Silverberg, R K Merton, M N, M F Nimkoff यहाँ पर ऑप्शंस हैं। सही क्या होगा? सही यहाँ पर होगा Robert King Merton. Robert King Merton option C यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, यह मान्यता कि प्रत्येक संस्कृति का मूल्यांकन उसकी अपनी शर्तों पर होना चाहिए, यह प्रतिलोम है। संस्कृति ग्रहण के, नृजातीय केंद्रवाद के, प्रभुत्व के या फिर अल्पसंख्यकवाद के। प्रत्येक संस्कृति का मूल्यांकन अपनी शर्तों पर होना चाहिए, यह किसके प्रतिलोम है? बताइए। नृजातीय केंद्रवाद के। नृजातीय केंद्रवाद में क्या होता है, किसी संस किसी समूह की संस्कृति का हम अध्ययन अपनी मानकों मूलदंडों के अनुसार करते हैं और अंततः हम पाते हैं कि जो हमारी संस्कृति है वो क्या है, बेहतर है दूसरी संस्कृति से। तो यहाँ पर हो जाएगा बी। और ये कॉन्सेप्ट किसका है, समनर का है। किसका है? समनर का है, समनर ने दिया है ये। बी होगा यहाँ पर सही। एंड लास्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने अपनी पुस्तक सोशल स्ट्रक्चर में परिवार के चार सार्वभौमिक प्रकार बताए? फंक्शंस की बात हो रही है, लैंगिक संबंधों का नियमन, पुनरुत्पादन, आर्थिक सहयोग एवं समाजीकरण। ऑप्शंस में एल एच मॉर्गन है, ऑगबर्न है, जीपी मर्डॉक है, कूले हैं। बताइए सही क्या होगा? जीपी मर्डॉक होगा, George Peter Murdoch. Option C यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो आज की क्लास में बस इतना ही। आई होप ये आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.